Ji, hi Unknown, how are you?
मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? क्या चल रहा है?
कुछ नहीं, ऐसे ही बस आज मैंने कहा चलो थोड़ी बातें बातें करते हैं, ओपन डिस्कशन है आज न्यू ईयर से पहले। मैं साथ में पैकिंग भी करती जा रही हूँ और बातें भी करती जा रही हूँ। <laughs> जी, क्या कहोगे आप?
या अच्छा किया, मैं भी सोच ही रही थी। मैं क्रिसमस वाला तो मैंने मिस कर दिया, तो मैंने कहा चलो अब शुक्र है लाइव आ गई हैं तो मैं ज्वाइन कर लेती हूँ।
क्रिसमस पे मैंने जो प्लान किया था वो वाली स्ट्रीम तो हुई नहीं। मैंने ना अपना क्रिसमस का आउटफिट पहना, ना मैंने मेकअप किया, तो I will try to do it maybe tomorrow या डे आफ्टर। वो तो की ही नहीं मैंने वो वाली, मगर that's okay, फिर भी we had a stream on Christmas Day.
हाँ, But new year पे कर सकते हैं ना, मतलब न्यू ईयर कॉस्ट्यूम पहन के और ये वो, you can do it.
हाँ, न्यू ईयर्स पे देखूँगी मैं, probably I am going to be busy that day, क्योंकि मैं भी, मैंने कहा ना कि मैं अभी निकल रही हूँ। मैंने इसकी छुट्टियों का ही हम इंतजार कर रहे थे कि इसकी छुट्टियाँ हों तो फिर मैं अपने फ्रेंड्स वगैरह सबसे मिलने के लिए निकलूं, फिर बीमार पड़ गए तो कहीं जाना ही नहीं हुआ।
अच्छा,
सो, मेरी तबीयत ठीक है, thank you, thank you. Um, जी, आप कुछ पूछना चाहती हैं अननोन?
तो वहाँ पे तो बहुत सर्दी होगी ना canada में?
हाँ, यहाँ ठंड हुई भी है आजकल बहुत, यानी आई वुडंट से कि बहुत है, क्योंकि यहाँ तो माइनस थर्टी तक जाता है, तो अभी तो सिर्फ माइनस फाइव सिक्स तक ही है, यानी हाँ, आज क्या है, आज प्लस टू है आज तो।
हम्म हम्म।
और फिर अ, हाँ, तो नहीं, अगले हफ्ते है ना, अगले हफ्ते माइनस फिफ्टीन होगा।
ओ, यहाँ पर भी Pakistan में भी बहुत ठंड हो रही है।
कहाँ पर?
मैंने कहा इ- इ- जो मेरी सिटी है वो तो लाहौर है ना, तो इधर भी बहुत ठंड हो रही है और अ, मतलब फ्रीजिंग वाला। कल तो बहुत ज़्यादा थी, आज तो फिर भी थोड़ी ठीक है। तो लाइक ऐसे ही लग रहा है जैसे मरी में बैठे हुए हैं।
आप कहाँ कहाँ रह, Pakistan से हो आप?
हाँ हाँ, लाहौर।
अच्छा, लाहौर में भी होती है ठंड। मैं जब देसी कुड़ियाँ शूट कर रही थी तो हम लोग आ, कौन से महीने में गए थे यार, I think it was about October या सितंबर, अक्टूबर में गए थे मेरे ख्याल से।
हाँ।
तो रात को ठंड हो जाती थी, दोपहर में बड़ी गं, यानी गंदी गर्मी होती थी वहां पर, और फिर रात को ठंड हो जाती थी। और फिर मुझे याद है कि हम इस्लामाबाद में थी मैं, अम, और हम लोग नथिया गली की तरफ, मरी की तरफ निकले थे, तो मरी पे तो वहां पे थोड़ी बर्फ भी पड़ी हुई थी, और मुझे मेरे पास ना श- कुछ भी नहीं था, I didn't have no jacket no shawl. तो मरी जब आप जा रहे होते हैं ना ड्राइविंग करने, तो वहां पर लोग खड़े होते हैं, शॉल्स बेच रहे होते हैं, तो मैंने वहां से खरीदी थी वो। तो it does get cold there. मगर कराची वहां तो यार, I used to go there, मैं Pakistan चली जाती थी ठंड में, यहाँ जब ठंड होती थी तीन चार महीने के लिए, और फिर यहाँ आ जाती थी। वहां की ठंड बड़ी अच्छी होती है, पंद्रह डिग्रीज, ट्वेल्व डिग्रीज, It is so nice.
हाँ, कराची में तो ज़्यादातर गर्मी ही रहती है ना, लेकिन लाहौर में भी पहले ठंड मतलब इस तरह होती थी, इतनी ज़्यादा नहीं होती थी, लेकिन ये जो दो तीन साल से ना लाहौर में बहुत ठंड पड़ने लगी है।
I like that kind of weather. हुँ।
जो दो साल पहले आई थिंक ये लाहौर में ठंड पड़ी है, वो एक्सट्रीम ठंड थी लाइक वो अ, जो है ना ऐसे लगता था कि बंदा बाहर के मुल्क में बैठा हुआ है, इतनी ठंड थी।
हुँ।
तो तब से फिर ज़्यादा पड़ने लग गई है और ये दिसंबर से लेकर जनवरी तक बहुत एक्सट्रीम होती है। लेकिन अगर आप अ, इस्लामाबाद जाओ तो वहाँ पर भी ये सिस्टम है अ, जिस तरह आप जितना पीछे जाते जाओ कराची वाली साइड पे वहाँ पे फिर और गर्मी स्टार्ट हो जाती है। तो ये है कि यू कैन अगर आपको ज़्यादा गर्मी अ, मतलब ठंड ज़्यादा लगती है तो आप उस एरिया में जा सकते हो। अगर आपको गर्मी ज़्यादा लगती है तो आप इस एरिया में आ सकते हो। तो इस तरह से आप शफल अप कर सकते हो, ये एक ऑप्शन है Pakistan में। वरना बाहर के मुल्क में तो अगर आप ठंडे इलाके में हो तो फिर बस ठंड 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 ठंड।
अच्छा। नहीं, यहाँ भी होती है गर्मियाँ, ये डिफरेंट है, यहाँ पे चारों ही वेदर आते हैं ना, तो ये आसिफ़ अली जी हाँ, आपकी हदीस में लिखा होगा कि भाई कुत्ते को पानी पिलाना, वाह! मैं आपको दे देती हूँ कि आपके मोहम्मद जी ने एक अच्छा काम कर दिया, ये लिख दिया कि भाई किसी कुत्ते को पानी पिला दो या किसी जानदार चीज़ को पानी पिला दो, मगर फिर हम वही तो बात करते हैं, पानी पिला दो, मगर उसको हराम करार दे दिया। फिर आपकी उसमें ठीक है, पानी पिला दो एक जानदार चीज़ को, मगर एक औरत को मारने का हुक्म दे दिया। ये ये आपकी कॉन्ट्राडिक्ट करती हैं। कोई अगर रहमतुल आलमीन फिर बोलूँगी होगा, तो वो ऐसी बातें नहीं लिखेगा।
हम्म।
कोई जिसने पूरी कायनात बनाई होगी, वो ये गलतियाँ क्यों करेगा? एक तरफ वो कहता है कि उसको पानी पिलाओ, दूसरी तरफ कहता है वो हराम है, उससे दूर रहो। ये मुझे समझ में नहीं आती हैं आपकी बातें। जी, सीरियसली यू नो वो कल दीपक पांड्या ने बोला था ना कि वो पूरी अल्कोहल पियो, ये लाइट अल्कोहल क्या होती है? राइट? तो ये लाइट वाला मारना क्या होता है? मारना मारना होता है, चाहे वो वैसे मारो, वैसे मारो, हराम हराम है।
हाँ, वो एक अल्कोहल के ऊपर मैं देख रही थी अल्कोहल के ऊपर मैं देख रही थी कि वो अ, जो है ना एक बन- मौलवी ने कहा कि अगर अ, अल्कोहल के अंदर मछली डाल दें तो अल्कोहल जो है वो जायज़ है।
जी।
<laughs> और मैं मैं उसको देख के कह रही थी कि भाई इस
अरे भाई इन्होंने जो जायज़ बनाना होता है बना लेते हैं। अभी एम्स्टर्डम में किसी मौलवी ने फतवा दिया था कि भई वहाँ पे हलाल प्रोस्टिट्यूशन भी है। तो इनके उसमें तो वैसे भी है हलाल प्रोस्टिट्यूशन जो मुत्ता होता है वो अ, सॉर्ट ऑफ प्रोस्टिट्यूशन ही है जो आप थोड़े अरसे के लिए लड़की खरीद लेते हो, रखते हो अपने पास और फिर आप वापस दे आते हो।
<laughs> अरे ये गॉड तो ये इस तरह की कई बातें जो है ना ये अपने लिए हलाल समझ लो।
इनको भाई इनका जो कुरान है वो मोमो है। उसको जैसे ही आप जैसे ही साँस लो, उनका वो यही करता है। चलिए अनमोल जी मैं आगे चलती हूँ, आज मैं ज़्यादा देर नहीं बैठना मैंने, मगर thank you so much.
हाँ, okay, thank you, bye bye.
It was always great to talk to you. Okay, bye and stay safe.